Hello friend, CG PSC HANDWRITTEN NOTES के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए सामाजिक अध्ययन का क्लास नंबर पाँचवा आज होने जा रहा है। आप सभी को पता है कि लगातार हम लोग क्लास वन टू थ्री फोर आप लोग को प्रोवाइड किए, जिसमें मौर्य साम्राज्य को इतना डिटेल से पढ़ लिए हैं कि आपकी छत्तीसगढ़ लेवल के कोई भी एग्जाम उससे बाहर नहीं जाने वाला, ठीक है। बाकी आप लोग और प्रैक्टिस करते रहिएगा। टेस्ट में लगातार आ, आपके क्वेश्चन कवर कर ही रहे हैं। अभी एक और टेस्ट आपका होगा, अभी रैंक रिजल्ट टॉपर लिस्ट जारी कर दिया जाएगा जो पिछला मौर्य का हुआ है, ठीक है, दूसरे नंबर का। उसका एक टेस्ट आज और होगा मौर्य साम्राज्य का, ठीक है। उसके बाद हम लोग चालू कर रहे हैं गुप्त साम्राज्य, ठीक है। तो यहाँ क्लास इसका भी करवा देते हैं। आप लोग के कमेंट आए थे कि गुप्त साम्राज्य तो सिलेबस में है सर, लेकिन ये तो पूरा यूपीएससी लेवल पे यूट्यूब में भरा हुआ है, तो हमको क्या पढ़ना है, छत्तीसगढ़ लेवल पे क्या पढ़ना है, सीजी टेट लेवल पे क्या पढ़ना है, छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती लेवल पे क्या पढ़ना है, ये थोड़ा समझने में दिक्कत आता है। बुक में तो भरा पड़ा है इसका कंटेंट, भारतीय इतिहास इंडियन हिस्ट्री का। तो बस उसी चीज़ों के लिए आप लोग जो बोलते हो हम लोग करने के लिए तैयार हैं। जैसा आप सभी को पता है कि आप जो भी चीज़ बोलेंगे, जिसका भी क्लास लेने बोलेंगे, हम लोग सब लेने के लिए तैयार रहते हैं, ठीक है। तो उसी को आगे बढ़ाते हुए हम लोग स्टार्ट करें। इकाई थ्री में ही आपका है गुप्त साम्राज्य भी, मैं आपको सिलेबस भी दिखा रहा हूँ। तो गुप्त साम्राज्य के बारे में हम लोग जैसे मौर्य साम्राज्य को पूरा कंप्लीट किए वैसे ही गुप्त साम्राज्य को करेंगे। तो इसका भी तीन चार क्लास हो सकता है। तो लगातार आप लोग पूरा क्लास देखिएगा, एक के बाद एक कंटिन्यू अभी तीन दिन जुड़ेगा और पूरा नोट्स बना लीजिए, उसके बाहर फिर आप लोग का ज़्यादा परेशानी तो नहीं होगा, ठीक है। क्वेश्चन भले नए बन सकते हैं, जितने ज़्यादा क्वेश्चन होंगे मैं कवर करने की कोशिश करूँगा और क्लास में ही बताने की कोशिश करूँगा कि क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं, कहाँ से बन सकते हैं, ताकि आप अपने बुक से भी पढ़ो या कहीं भी आप कोर्स लिए होंगे वहाँ से अगर क्लास देख के पढ़ो तो आपको समझ में आए कि हमको उठाना क्या रहता है, कैसे कॉन्सेप्ट क्लियर करके पढ़ना रहता है, ताकि क्वेश्चन एग्जाम में बने, ठीक है। और जिन लोग भी बैच ज्वाइन नहीं किए अभी तक, मैं बार बार बोल रहा हूँ कि आप वैकेंसी कब आएगा, ये आएगा वो आएगा, एक चक्कर में ना रहें, क्योंकि हम आपकी तो पूरी जवाबदारी ले रहे हैं आज से लेकर जब तक पेपर नहीं होगा, ठीक है। और एक बार फीस ले रहे हैं, ऐसा नहीं कि मंथली फीस है आपका तो अभी जुड़ जाएंगे तो ज़्यादा आपको नुकसान होगा। अभी से जुड़ेंगे उसी का सिलेक्शन होगा, क्योंकि लगातार जो लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं उनका अस्सी परसेंट, नब्बे परसेंट, सौ परसेंट तक रिजल्ट आ रहा है। तो आपको उन्हीं लोगों से प्रैक्टिस करना जो हमारे बैच में टॉपर बैठे हुए हैं, ठीक है। तो जिन लोग भी यूट्यूब में देख रहे हैं अभी तक नहीं जुड़े हैं तो आप अपना और समय वेस्ट ना करें और जल्दी से बैच ज्वाइन कर लें और यहाँ क्लास करके आप टेस्ट दिलाते रहें, क्योंकि मेन सबसे मेन है क्वेश्चन प्रैक्टिस। शिक्षक भर्ती में सिलेक्शन चाहिए तो क्वेश्चन प्रैक्टिस आपके दबा के कम से कम दस हज़ार बीस हज़ार क्वेश्चन प्रैक्टिस आप हर टॉपिक के पूरे सिलेबस के कई राउंड आप करके बैठे रहो, तब जाके आप श्योर रहेंगे कि मेरा सिलेक्शन इस बार होगा, चाहे वो सितंबर में आए, अक्टूबर में आए, अगस्त में आए, कभी भी आए वैकेंसी, ठीक है। और एक और सूचना है, जो साइंस वाले हैं उन लोग भी परेशान मत होइएगा। आठ या नौ तारीख से आप लोग का साइंस का भी क्लास चालू कर देंगे, कुछ कुछ जो इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा और बैच में भी आपका साइंस करवा देंगे, ठीक है। तो सी जी टेट से पहले साइंस भी हो जाएगा, तो परेशान नहीं होना है, ठीक है, जिन लोग सी जी टेट वाले होंगे, ठीक है।
तो ये देखेंगे आप लोग, हम लोग अभी इकाई थ्री कर रहे हैं, मौर्य साम्राज्य पूरा कंप्लीट कर लिया हम लोग, उसके बारे में, इतिहास के बारे में, प्रशासक के बारे में, भारतीय संस्कृति के प्रति योगदान, ठीक है। अब हम लोग चालू करें गुप्त साम्राज्य के बारे में, तो यही सब चीज़ें उसमें भी पढ़ना है, उसका इतिहास पढ़ना है गुप्त साम्राज्य का, जितने प्रशासक है इंपॉर्टेंट उसको पढ़ना है, भारतीय संस्कृति के प्रति योगदान उसके क्या क्या है उसको पढ़ना है, फिर गुप्त काल में सांस्कृतिक उपलब्धियाँ जो भी रही है उसको पढ़ना है, और विश्व में भारत के सांस्कृतिक संबंध। फिर हम लोग का ये वाला चैप्टर खत्म हो जाएगा। सी जी टेट में अगर आप देखेंगे चार चार नंबर में ये आते हैं, उसमें अलग से नंबर के अनुसार डिवाइड कर दिया जाता है, तो ये आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सी जी टेट वालों के लिए तो इंपॉर्टेंट बहुत है, क्योंकि उसमें साठ नंबर में पूछेगा तो जस्ट वेटेज डबल हो जाता है, ठीक है। और इसके बाद फिर भक्ति और सूफी आंदोलन है, मुगल साम्राज्य है, तो धीरे धीरे हम लोग कवर करते जाएंगे। जो जो क्लास आपको चाहिएगा बता दीजिएगा, वो क्लास हम लोग आपको यहाँ कवर करा देंगे, ठीक है। चलेगा, भले ही एक ही क्लास हो पा रहा है, थोड़ा सा स्लो चल रहा है, लेकिन हड़बड़ी नहीं करना है, क्योंकि हमको सिलेक्शन लेना है, अभी लंबा समय है, ठीक है। तो जो भी पढ़ो ऐसा पढ़ो कि दोबारा आपको पढ़ना ना पड़े, ठीक है। तो जिन लोग भी अभी तक ज्वाइन नहीं किया, हमारा नंबर है पचहत्तर तिरासी छियासी चौवालीस इकसठ, जल्दी से एसएमएस करके जुड़ जाइए। चलिए जल्दी से कीजिए, फिर क्लास स्टार्ट करते हैं। एक बार फीस को फिर से याद दिला देता हूँ, सहायक शिक्षक केवल सिक्स नाइन्टी नाइन, शिक्षक सेवन नाइन्टी नाइन और सहायक शिक्षक बारह नाइन्टी नाइन, ठीक है। तो देख लीजिएगा, जिनको भी रजिस्ट्रेशन कराना होगा जल्दी कराइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो आज हम लोग चालू करें गुप्त वंश, ठीक है। पूरा ध्यान से सुनिएगा, नोट्स बना लीजिएगा, मैं शुरू से बोल रहा हूँ। अगर मौर्य साम्राज्य का नहीं बनाया है तो भी आप जाइए प्ले लिस्ट में, प्ले लिस्ट में आपको मिल जाएगा। प्ले लिस्ट में क्लास वन से लेकर चार तक का है पूरा मौर्य साम्राज्य, सामाजिक अध्ययन करके उसको शुरू से ही आप वीडियो ऑन करके पॉज करके नोट्स बना लीजिएगा, ठीक है। चलेगा, स्टार्ट करते हैं गुप्त साम्राज्य आज की क्लास। तो देखिएगा, अब हम लोग जैसे पढ़े थे मौर्य काल, मौर्य काल पे आ रहा है मौर्योत्तर काल, ठीक है, मौर्योत्तर काल, ठीक। उसके बाद आपके आपका संगम काल, लेकिन हमको ये सबको नहीं पढ़ना है, हमको अभी हिस्ट्री नहीं पढ़ना है, हम लोग पर्टिकुलर आपके जो टू द पॉइंट सिलेबस में जो लिखे हैं उसको कवर कर रहे हैं, ठीक है। तो मौर्य के बाद मौर्योत्तर काल आया, संगम काल चला, कुषाण साम्राज्य आया, उसके बाद फिर आया गुप्त साम्राज्य, ठीक है। तो हम लोग डायरेक्ट गुप्त आपके जो पॉइंट लिखा हुआ है उसको कवर करें, ठीक है। तो देखिएगा, अब इसको ध्यान से सुनते जाइएगा, जैसे उसको पढ़े थे ना कि नंद वंश को पतन करके ये घनानंद को हरा के इन लोग अपना न्यू डाले थे मौर्य साम्राज्य वाले, वैसे ही गुप्त वंश किसको हरा के आए थे, किसको हरा के आए थे। तो सबसे पहले ये आपके दिमाग में रहना चाहिए, कुषाण साम्राज्य के खंडहर पर एक नए साम्राज्य का उदय हुआ। मतलब कुषाण साम्राज्य को इन लोग पराजित किए, उसकी जगह अपना आधिपत्य स्थापित किए और गुप्त आया। तो कुषाण के बाद क्या आया, गुप्तवाद आया है, उसी के जो खंडहर है, ठीक है, जिससे अपना आधिपत्य कुषाण और सातवाहन दोनों के राज्य क्षेत्र पर स्थापित कर यह गुप्त साम्राज्य बना। मेन आपका कुषाण है और साथ में सातवाहनों के भी राज्य क्षेत्रों पर आक्रमण करिए, उसको जीत जीत के क्या किए थे, गुप्त साम्राज्य के नींव डाले थे। तो दो आपको याद रखना है, इन दोनों से ही इनका उदय हुआ, कुषाण साम्राज्य और सातवाहन। इन दोनों के जो राज्य क्षेत्र थे उसको जीत जीत के एक नया एक वंश बना गुप्त साम्राज्य। पूरा डिटेल में पढ़ेंगे तब आपको समझ में आते जाएगा। बस याद रखिएगा, जैसे वहाँ नंद वंश को घनानंद को हरा के बना था मौर्य साम्राज्य, उसी पर गुप्त साम्राज्य बना कुषाण साम्राज्य और सातवाहन, ठीक है। चलेगा, अब एक एक करके देखते हैं। तो देखिएगा, सबसे मेन प्रतापी शासक, ठीक है, आज तीन चार शासक पूरा जितने शासक उसको आज कंप्लीट कर लेंगे। आप लोग शुरू से मैं एक बार और बोल रहा हूँ कि notes बना लीजिएगा, notes बनाएंगे तो आपका बहुत ही मज़ा आएगा जब आप टेस्ट देते जाएंगे। अभी जिन लोग अच्छे से पढ़े होंगे मौर्य साम्राज्य वाला, उनको बहुत मज़ा आ रहा होगा टेस्ट देने में। कभी भी उनको बोल दो कि आज टेस्ट है करके, तो तैयार हो जाएंगे। चलिए कहानी जैसे एकदम आराम से पढ़ेंगे, मैं जितना अपना हंड्रेड परसेंट दे रहा हूँ कहानी में, आप लोग ध्यान से सुनते जाइएगा, notes बनाते जाइएगा, ठीक है। चलिए सबसे पहले देखते हैं चंद्रगुप्त प्रथम। सबसे मेन राजा है चंद्रगुप्त प्रथम। जैसे उसमें चंद्रगुप्त मौर्य पढ़े तो वैसे ही चंद्रगुप्त प्रथम, दोनों चंद्र चंद्र वाले, ठीक है। देखिए कुषाणों के पतन के बाद गुप्त साम्राज्य अस्तित्व में आया। मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, इसको टू the point याद रखना है, कुषाणों के पतन के बाद आया, ठीक है। राजनैतिक दृष्टि से गुप्तों के काल को सत्ता विकेंद्रीकरण या विघटन का काल कहा जाता है। तो एक क्वेश्चन यहाँ पे बनता है, मौर्य साम्राज्य पढ़े थे वो केंद्रीकृत था, वो क्या कर रहा था, सब जगह से जीत जीत के जीत जीत के एक साथ लेते जा रहा था। लेकिन ये गुप्त के काल क्या हुआ, फिर टूटने लगा, जिसको विकेंद्रीकरण या विघटन का काल भी माना जाता है। आगे पढ़ेंगे तो आपको समझ में आते जाएगा, ठीक है। ये एक साथ नहीं कर पाया, एकजुट नहीं हुआ, बल्कि टूटते गया बाद में, ठीक है, उसका खत्म हो जाएगा गुप्त साम्राज्य। तो ये विकेंद्रीकरण या विघटन का काल कहा जाता है इसको, ठीक है। आगे ध्यान से देखते जाइएगा। गुप्तों की जानकारी के लिए समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति देखिएगा। अब हम लोग जो पढ़ रहे हैं ये सब कहाँ से निकला होगा, कहीं से तो कोई होगा ऑथेंटिक, जैसे रामायण पढ़ते हो, महाभारत पढ़ते हो, वैसे ही इनके बारे में, गुप्त के बारे में तो कहीं ना कहीं तो दिया होगा। तो कहाँ दिया है, तो ये दिया है आपका समुद्रगुप्त का जो प्रयाग प्रशस्ति है, जिसके बारे में आप लोग पढ़ेंगे, छत्तीसगढ़ का भी उल्लेख है, ठीक है, छत्तीसगढ़ भी आएगा समुद्रगुप्त। तो समुद्रगुप्त का प्रयाग प्रशस्ति, कुमारगुप्त का विलसड़ अभिलेख और स्कंदगुप्त का भीतरी स्तंभ लेख, ये तीन चीज़ें आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट है गुप्त साम्राज्य के बारे में। आपको ये तीनों नाम याद होने चाहिए। कोई भी आपको आधे नींद में पूछे गुप्त साम्राज्य के बारे में कैसे पता चलता, तो सबसे बताइएगा समुद्रगुप्त का प्रयाग प्रशस्ति, कुमारगुप्त का विलसड़ अभिलेख और स्कंदगुप्त का भीतरी अभिलेख, यही तीनों से मेरे को मिला है बोलना। ये मत बताना कि मैं पढ़ाया हूँ, ठीक है, मैं तो वहीं से पढ़ा रहा हूँ जहाँ इन लोग से मिला इनके बारे में जानकारी, वहाँ से उठा कर मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, ठीक है। तो आपको मैं, मैं पढ़ा रहा हूँ वो याद नहीं रखता, आपको याद रखना है मैं कहाँ से पढ़ा, तो मैं सीधा बोलना आप समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति से, कुमारगुप्त का विलसड़ अभिलेख से, स्कंदगुप्त से भीतरी अभिलेख, भीतरी स्तंभ अभिलेख से, यहाँ से मैं पढ़ा हूँ, वहीं से मेरा कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ है बोल देना, ठीक है। तो आपको याद हो गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे अभिलेखों के माध्यम से जानकारी प्राप्त होती है कि गुप्तों का आदि पुरुष, आदि पुरुष मतलब किसको बोलते हैं, जो मेन रहा होगा, जहाँ से उसका वंश पैदा होते होते बेटा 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 ऐसे करके आया होगा, ठीक है। जैसे आप लोग अभी पढ़ते हो ना कि मेरा वो गोत्र कहाँ है, मेरा गोत्र पुरुष ये है वो, वैसे उनका आदि पुरुष किसको माना जाता है, तो घटोत्कच को, याद रखिएगा घटोत्कच। तो गुप्तों का आदि पुरुष किसको माना जाता है करके क्वेश्चन बनता है, तो याद रखिएगा घटोत्कच को, ठीक है। और कुमारगुप्त का विलसर अभिलेख में क्या बोला है, जो घटोत्कच को गुप्त साम्राज्य का संस्थापक माना है। और इसी घटोत्कच को जो हम लोग पढ़े ना, तीन चार जगह से मिला जानकारी, समुद्रगुप्त प्रयाग प्रशस्ति, कुमारगुप्त का विलसर अभिलेख, स्कंदगुप्त का भीतरी अभिलेख। तो भाई इनके बारे में मिला तो बताया होगा ना कि कौन मेन था, कौन स्थापना किया है। तो मेन देखिएगा, ऐसे आप लोग देखोगे आदि पुरुष को घटोत्कच को बोला जाता है, लेकिन विल्सर अभिलेख है जो कुमार गुप्त का, उसमें बोला यही घटोत्कच क्या है, संस्थापक है बोला है गुप्त साम्राज्य का, ठीक है, इसी को बोला है गुप्त साम्राज्य का संस्थापक, किसको बोला है, घटोत्कच को। तो किसमें बोला है पूछता है तो कुमार गुप्त के विल्सर अभिलेख। समझ में आ रहा है ना आप लोग को, समझ में आ रहा होगा कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। बहुत अच्छे से पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आप लोग का एकदम क्लियर हो जाए। आप जीवन में पहली बार हिस्ट्री पढ़ रहे होगे तो भी आपका हिस्ट्री अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। या चाहे आप पीएससी की तैयारी करो, प्रीलिम्स की तैयारी करो, या आप नेट सेट सबका तैयारी करो, सब में ये काम आएगा, ठीक है। हर ऑलराउंडर छात्रावास अधीक्षक वाले भी क्लास देखा करें, इससे बेहतर क्लास आपको नहीं मिलेगा जो आपके लेवल पे क्वेश्चन को, पॉइंट को नोट्स के फॉर्म में कवर कराने। पूरा ये कलेक्शन है, जितना निचोड़ है, ठीक है, उन सबका निचोड़ मैं डाल के एक साथ लेके आया हूँ, ठीक है। चलेगा, अब आगे देखते हैं। अब देख लिए आदि पुरुष घटोत्कच देख लिए, कुमार गुप्त और विल्सर अभिलेख में बोला कि इसका संस्थापक कौन है, घटोत्कच बोले। अब आगे बढ़ते हैं, मेन क्या है, इतिहास क्या बोलता है, ठीक है। तो गुप्त वंश का संस्थापक श्री गुप्त को माना जाता है। जो इतिहास व्यवस्थित रूप से इतिहास लिखा गया है उसमें हम लोग देखते हैं, जो हिस्ट्री पढ़ते हैं हम लोग, ठीक है, उसमें गुप्त वंश का संस्थापक श्री गुप्त को माना गया है। तो खाली संस्थापक बोलेगा आप श्री गुप्त लगाइएगा, लेकिन उसमें बोल देगा कुमार गुप्त का वेलसर अभिलेख के अनुसार संस्थापक कौन है, तो घटोत्कच लगाइएगा, ठीक है जी। इसका टाइम पीरियड याद रखिएगा 240 से 280 ईस्वी। तथा इस वंश का वास्तविक संस्थापक, अब तीन, अब एक और नया ऐड हो गया, वास्तविक संस्थापक किसको बोला जाता है, किसी को पता है कि आप लोग को? तो वास्तविक संस्थापक किसको बोलते हैं जी, जो साम्राज्य का विस्तार करता है, अपने जो वंश का जो वर्चस्व स्थापित करता है, जो प्रसिद्धि मिलता है जिसको, जो ज़्यादा अपने साम्राज्य को फैलाता है सब क्षेत्रों को जीत के, उसको बोलते हैं वास्तविक संस्थापक। तो वास्तविक संस्थापक को इसको माना जाता है चंद्रगुप्त प्रथम को, और यही हमारे लिए गुप्त साम्राज्य में इंपॉर्टेंट है, अच्छे से पढ़ना है इसको। चंद्रगुप्त प्रथम को माना जाता है। इसने महाराजाधिराज की उपाधि ग्रहण की थी। तो वास्तविक संस्थापक है भैया, मेन तो यही किया है, सब जगह फैलाया है। तो इसको कौन सी उपाधि दे देते हैं हम लोग, महाराजाधिराज की उपाधि दे देते हैं, ठीक है। तो इतना सारे आपको याद हुआ, एकदम बहुत सारे फैक्ट आपके दिमाग में जाते जाएंगे, तो एकदम ओपन करके लॉक को खोल लीजिएगा अपने दिमाग का, ठीक है। अब खोल के बैठिएगा, एक्टिव रह के बैठिएगा, खाना खा के बैठा करें, ठीक है, एकदम शान से आराम से रूम में जाके बैठा करें रात को। अब वो नोट्स पेन कॉपी ढक बैठेगा, पहले देख लिया करें, अभी नोट्स मत बनाया करें, शान शान आराम से पूरा क्लास देख लो, समझ लो, सुन लो, फिर दोबारा ऑन किया करो, मस्त पॉज करके एक एक पॉइंट को लिख लिख के नोट्स बना लो, देखना आप लोग बहुत बेनिफिट मिलेगा। बाद में आप बोलोगे सर आप नोट्स बना दिए थे, वो टॉपिक तो बहुत अच्छे से हो गया करके, ठीक है। आगे देखते हैं चंद्रगुप्त प्रथम ने, अब देख लिया हम लोग कि मेन वास्तविक संस्थापक कौन थे, चंद्रगुप्त प्रथम। अब इसके बारे में हम लोग पूरा पढ़ना पड़ेगा भाई, इससे संबंधित जितने क्वेश्चन बन सकते हैं वो कवर करेंगे। तो चंद्रगुप्त प्रथम ने 319 ईस्वी में गुप्त संवत आरंभ किया। तो मेन इसका सबसे मेन काम क्या है, तो भैया एक कैलेंडर बना दिया अपने नाम से, अपने साम्राज्य के नाम से, गुप्त संवत के नाम से। तो कब बनाया इसको याद रखिएगा, 319 ईस्वी में। तो चंद्रगुप्त प्रथम ने 319 ईस्वी में गुप्त संवत आरंभ किया, ठीक है, याद हुआ अच्छे से। चलिए आगे देखेंगे। अब इसके देखिए संस्थापक देख लिए, वास्तविक संस्थापक देख लिए, गुप्त संवत देख लिए। अब शादी वादी करवाना है कि नहीं राजा लोग का, ठीक है। तो अब इसका शादी करवा देते हैं, चलिएगा चंद्रगुप्त प्रथम का। तो इसका देखिए शादी कहाँ से हो रहा है, कहाँ से वैवाहिक संबंध बनाए गई, लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी, नाम देखिएगा लड़का टाइप का है लेकिन ये महारानी है ना, राजकुमारी है, कहाँ गई है, लिच्छवी की राजकुमारी। तो लिच्छवी की राजकुमारी कुमार देवी के साथ इसका विवाह कर चंद्रगुप्त प्रथम ने वैशाली राज्य प्राप्त किया। दहेज में मिला भी है उसको वैशाली, याद रखिएगा। उस समय में भी चलता था, राजा महाराजा को सीधा गांव दान दे देते थे, ये लो चलो गांव, एक राज्य ले लो और जाओ वहाँ से जो टैक्स मिलेगा वो आपका है। ऐसा होना चाहिए ना अभी भी। तो देख लेना जिन लोग सरपंच वरपंच होंगे एक आध गाँव को दे दो बोलना, ठीक है। तो उनको दहेज में क्या मिल गया, वैशाली राज्य प्राप्त किया। शादी किया उससे, किससे, कुमार देवी से। कहाँ की थी वो, लिच्छवी राजकुमारी थी। उसने अपने स्वर्ण सिक्कों पर अपना और कुमार देवी का नाम खुदवाया। देखिए वो भी एकदम कितना खुददार था, मतलब अपनी पत्नी का नाम भी अपने सिक्के पे लिखवाया था। पैसा होना चाहिए, अभी के लोग करते हैं क्या ऐसा, ठीक है। तो उसने अपने, अपना भी नाम लिखवाया और अपनी पत्नी का नाम क्या था, कुमार देवी, दोनों का नाम अपने सिक्कों पर लिखवा, लिखवाया था या खुदवाया शब्द यूज़ करते हैं, ठीक है। इन सिक्कों के पृष्ठ भाग पर लिच्छवे, लिच्छवी उत्कीर्ण था, ठीक है। देखिए मतलब उसके कुल को भी ये इतना वैल्यू दे रहे, इंपॉर्टेंट दे रहे कि अपने सिक्के में भी उसका उल्लेख कर रहा है, ठीक है जी। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? पूरा हंड्रेड परसेंट दे रहा हूँ, बहुत अच्छे से दे रहा हूँ, आपको इधर उधर भटकना नहीं पड़ेगा। इसका आपके पास जो भी बुक होगा उसको आप यूँ पढ़ोगे ना, आपका तुरंत कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। अरे ये सब तो मैं पढ़ चुका हूँ, ये सब तो सर पढ़ा चुके हैं, नोट्स बना चुका हूँ, ऐसे लगेगा। आप कोई भी बुक उठा के पढ़ लीजिएगा इसके बाद, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। चंद्रगुप्त के इतिहास में एक नया संवत के प्रवर्तक का श्रेय जाता है। आपको बताया कि ये इसने क्या गुप्त संवत चालू किया कब, तीन सौ उन्नीस ईसा पूर्व को, तीन सौ उन्नीस ईस्वी है ना, ईसा पूर्व नहीं है ना, ईस्वी है, ध्यान दीजिएगा। ईसा पूर्व ईस्वी में बहुत अंतर आ जाता है, ठीक है। ये सौ के बाद वाला है, तो तीन सौ उन्नीस ईस्वी को गुप्त संवत चालू किया, तो इसको संवत के प्रवर्तन का श्रेय दिया जाता है, ठीक है। विसेंट स्मिथ के अनुसार इस संवत का प्रचलन उन्नीस सौ बीस ईस्वी, उन्नीस सौ, तीन सौ उन्नीस सौ बीस ईस्वी में किया गया था, ठीक है। तो कौन बताया था कब चालू हुआ है, तो विसेंट स्मिथ, एक शब्द ये नाम याद रखिएगा, विसेंट स्मिथ ने बताया कि इस संवत जो गुप्त संवत चालू किया है चंद्रगुप्त प्रथम ने, वो तीन सौ उन्नीस बीस में किया था, ठीक है। चलेगा आगे देखते हैं। गुप्त वंश के शासकों में चंद्रगुप्त प्रथम का पहला शासक था, ठीक है। वह पहला शासक था जिसने चांदी के सिक्के चलाए। अब हम लोग ये तो पढ़ लिए कि सिक्के चलाए, अपनी पत्नी के इतना वैल्यू दिया कि उसका नाम भी लिखवाया, अपना नाम भी लिखवाया, उसके वंश का भी नाम लिखवाया लिखवाया करके, ठीक है। और इसने तो कौन सा सिक्का चलाया था, तो चांदी के सिक्के चलाने वाला पहला शासक था, याद रखिएगा।
समुद्रगुप्त को अपना उत्तराधिकारी बनाने के बाद चंद्रगुप्त प्रथम ने संन्यास ग्रहण कर लिया। अब देखिए इसकी कहानी खत्म हो गया, बहुत ऐसे ये प्रसिद्ध किया, बहुत अपना साम्राज्य विस्तार किया, सब किया। फिर ये क्या किया, अपना उत्तराधिकारी घोषित किया अपने बेटे को समुद्रगुप्त को, और उसका संन्यास ग्रहण कर लिया। बोला अब मेरा हो गया, मेरे को जितना अपना साम्राज्य के लिए करना था, जितना नाम कमाना था, जितना आपका विस्तार करना था मैं कर लिया, अब तुम लोग के हवाले ए वतन साथियों करके ये हमारे समुद्रगुप्त जी को सौंप के चंद्रगुप्त जी चले गए। कहाँ चले गए? अपने संन्यास में चले गए। ठीक है जी। तो ये चंद्रगुप्त के बारे में हम लोग ने पूरा पढ़ लिया। मेरे पूरा उम्मीद है आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। बाकी हम लोग जब क्वेश्चन करेंगे तो इसके अलावा भी मैं बहुत सारे और जितने चंद्रगुप्त प्रथम के फैक्ट होंगे उसको और क्वेश्चन से कवर करवा दूंगा। तो कुछ थ्योरी से कर लिए, बाकी पूरे क्वेश्चन से भी कवर करेंगे। यहाँ एक बार आप कहानी पढ़ लिए तो क्वेश्चन नया दिखेगा तो भी आपको समझ में आ जाएगा। उसका आंसर जब लगाएंगे टेस्ट में तो आपको समझ में आ जाएगा, अच्छा इसको भी याद करना है। तो ऐसे करके बहुत सारे फैक्ट आपको क्वेश्चन के फॉर्मेट में भी मिलेंगे। तो चंद्रगुप्त प्रथम बहुत अच्छे से हुआ क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है जी, ये वास्तविक संस्थापक है। ठीक है, चलेगा आगे करेंगे। अगला हमारे राजा, राजा धीराज, आगे समुद्रगुप्त, इसके बारे में पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलेगा। अब देखते हैं हम लोग समुद्रगुप्त के बारे में पूरा डिटेल से इसको भी पढ़ेंगे, तो इसको भी नोट्स बनाइएगा। समुद्रगुप्त का बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, <coughs> समुद्रगुप्त। अब देखिए चंद्रगुप्त प्रथम के बाद उसका पुत्र है ना समुद्रगुप्त शासक बना। ठीक है, स्मिथ ने इसे भारत का नेपोलियन कहा, तो ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है, भारत का नेपोलियन किसे कहा गया है? तो किसे कहा है? समुद्रगुप्त को। किसने कहा है? तो स्मिथ ने कहा है। ये दो चीज़ों आपको याद रखना है। भारत का नेपोलियन किसको कहते हैं? समुद्रगुप्त को। किसने कहा है? तो स्मिथ ने कहा है। ठीक है जी। समुद्रगुप्त के विजयों का विवरण काव्य प्रशस्ति, उनकी काव्य प्रशस्ति है। तो ये पूछ देता है जो प्रयाग प्रशस्ति है किससे संबंधित है? काव्य प्रशस्ति और साहित्य ग्रंथ ऐसे का कुछ भी चार ऑप्शन दे देगा। तो याद रखिएगा जो प्रयाग प्रशस्ति वो हमारे काव्य प्रशस्ति के अंतर्गत आती है, इसमें मिलता है। तो इसका पूरा विवरण हमको कहाँ मिला है? प्रयाग प्रशस्ति में। वहीं से ये सब चीज़ें उठा हुआ है, वहीं से ये सब बुक में छपा हुआ है। फिर उसको हम लोग आपको प्रदान कर रहे हैं, फिर इससे आप सिलेक्शन लीजिएगा इस बारे में पढ़ के। ठीक है, इसे हरिसेन ने उत्कीर्ण किया था। ये पूछता है प्रयाग प्रशस्ति के लेखक कौन है? तो हरिसेन, उनके दरबारी कवि थे समुद्रगुप्त के हरिसेन, वो लिखे थे प्रयाग प्रशस्ति। ठीक है जी। किन के बारे में है? तो समुद्रगुप्त के बारे में। किन किन किन्हें लिखा है, किन्होंने लिखा है? तो हरिसेन ने लिखा है। समुद्रगुप्त कवि संगीतकार और विद्वानों का संरक्षण था, ये इंपॉर्टेंट है। निम्न में से कौन सा कूट सही करके दे देता है, तो उसमें दिया रहता है समुद्रगुप्त जो कवि थे, संगीतकार थे, विद्वानों थे, उनका संरक्षण करता था, उनके अपने दरबार में उनको आश्रय देता था, उनको जो भी ज़रूरत के सामान है उपलब्ध करवाता था, उनको वैल्यू देता था। ये है संरक्षण का मतलब। ठीक है जी। समुद्रगुप्त को अश्वमेध करवाने का श्रेय दिया जाता है।
एक एक पॉइंट आपको कवर करा रहा हूँ। जिन लोग भी बैच ज्वाइन नहीं किया तुरंत कर लीजिए। आप ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती कर रहे हैं अगर आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे होंगे, केवल आप अपने बुक से सेल्फ स्टडी कर रहे होंगे या कहीं वीडियो लेक्चर लेके हफ्ते में एक दिन टेस्ट दिला के अपने आप को ओवर कॉन्फिडेंस में रख रहे होंगे, फिर जीवन की सबसे बड़ी गलती होगी। क्योंकि जीवन की ये सबसे आखिरी भर्ती मान के अगर आप तैयारी कर रहे हैं तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा। तो बैच जरूर ज्वाइन कीजिएगा, पचहत्तर तिरासी छियासी चवालीस इकसठ। कोई ज़्यादा फीस नहीं ले रहे हम लोग, एक बार केवल फीस लें six ninety nine, seven ninety nine, दोनों बैच लीजिएगा बारह नाइन्टी नाइन। उसके बाद आपके एक रुपया भी नहीं लेंगे, जब तक पेपर नहीं होगा तब तक आपका बैच चलेगा, चाहे दस बार सिलेबस करवा दें, क्योंकि हमको रिजल्ट चाहिए। तो इस बात को समझिए खुद और अपने आसपास जिन लोग भी होंगे उन सबको ऐड करवाइए ताकि और बेहतर क्लास दे पाए। देखिए अब क्लास का आप लोगों का प्रॉमिस नहीं किया था, लेकिन आपके बैच में आप चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, सात सौ लोग ऐड होते गए, हमारी टीम को और जोश आता है, इतने लोग हम पे भरोसा करें, इनका सिलेक्शन को करवाना है, तो लगातार आप लोग जो बोल रहे हैं वो क्लास आपको प्रदान प्रदान करवा रहे हैं। ठीक है, समय नहीं रहता क्लास देने का, फिर भी आपको क्लास दे रहे हैं, इतने अच्छे से डिलीवर कर रहे हैं आपको कि आपके दिमाग में बस जा रहा होगा। ये आप लोग बताएंगे कि आपको समझ में आ रहा है कि नहीं मेरा क्लास, ठीक है, आपको बेनिफिट मिल रहा है कि आपका दिमाग क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ठीक है, तो आप लोग बस शेयर कीजिएगा जरूर, आज सबके वीडियो में ये, ये क्लास दिखना चाहिए गुप्त साम्राज्य का। ठीक है, लिंक डाल दीजिएगा अपने क्लास का शेयर का, बस टेस्ट शेयर नहीं करना था, बैच में जो आता है क्लास को आप लोग दबा के शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बड़ा प्लेटफॉर्म बने हमारा। ठीक है, प्लेटफॉर्म को बहुत बड़ा बनाना है ताकि बहुत बेस्ट तरीके से आपका आकलन हो और मैं और अच्छे से आप लोग का आकलन करके आपकी सारी कमियों को दूर कर आप लोग का सिलेक्शन करवा पाऊँ। ठीक है, तो अश्वमेध यज्ञ करवाने का श्रेय किसको दिया जाता है करके चार ऑप्शन दे देता है, चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त, ऐसे करके चार राजाओं का नाम दे देंगे। तो आपको याद रखना समुद्रगुप्त ने अश्वमेध यज्ञ करवाया था। ठीक है जी, चलेगा। अब आगे पॉइंट आपको जैसे मैं बताया था कि ये क्या है, जो समुद्रगुप्त है ये विजेता के साथ साथ, ये तो विजेता आपको पता है कि दक्षिण भारत विजय अभियान पे जाएगा, बहुत सारे विजय अभियान पे जाएंगे, सब एक एक चीज़ को हम लोग कवर करेंगे, कहाँ कहाँ किसको जीता, कब कब जीता, हर चीज़ क्लियर करा दूंगा। इतना बेस्ट क्लास आपको पेड क्लास में नहीं मिलेगा जितने मैं आपको यूट्यूब में करा रहा हूँ। तो समुद्रगुप्त विजेता के साथ साथ कवि था, संगीतज्ञ था, विद्या का संरक्षक था। ठीक है, और देखिए कि ये एक दूत मंडल चीन भेजा था। अब यहाँ पे पढ़ोगे तो कई बार ऐसा लैंग्वेज दे देते आपको समझ नहीं आता। समुद्र ने चीन दूत को मंडल भेजा, तो यहाँ पे थोड़ा सा गलत हो गया। ठीक है, समुद्रगुप्त ने एक दूत मंडल को चीन भेजा था, मतलब इस सोचिए इसके पहुँच चीन तक था, ये इतना अपना दूत। अभी तक क्या हो रहा था, हम लोग देखते थे बाहर बाहर के जो राजा हैं उन लोग भारत में राजाओं के पास दूत भेजते थे, आप रखिए और बताइए आपकी क्या स्थिति परिस्थिति करके वो देखता था, दूत रहता था। लेकिन इसने पहली बार चीन में अपना दूत भेजा। ठीक है, तो समुद्रगुप्त ने एक दूत मंडल बनाया और उसको चीन भेजा था, इसको याद रखिएगा, चीन भेजा था समुद्रगुप्त। ठीक है जी, चलेगा आगे देखते हैं। समुद्रगुप्त ने अप्रतिरथ व्याघ्र पर क्रमांक पर क्रमांक घनविवंद, संपूर्ण पृथ्वी को विजिट करने वाला, इसका मतलब होता है घनविवंद का, तथा धर्म प्रचार बंधु की उपाधियां धारण की। ये सब उनकी उपाधियां हैं, अगर पूछ देता है तो आप लोग ध्यान रखिएगा। क्रमांक, पर क्रमांक, घरवीबंध जिसका होता है संपूर्ण पृथ्वी को विजिट करने वाला, धर्म प्रचार बंधु की उपाधि प्रदान की। ठीक है, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी मैं क्वेश्चन बनाऊंगा तो वहाँ कवर कर दूंगा, जितना भी आपकी उपाधियाँ रहेंगी वहाँ आपको मिलेगी। <coughs> देखो इतना मेहनत करते हैं हम लोग, आवाज़ भी बंद हो जाता है बीच में पढ़ाते पढ़ाते, तो आप लोग भी थोड़ा मदद कीजिए, शेयर कीजिए दबा के, क्योंकि अभी चार सौ पाँच सौ लोग ही क्लास देख रहे हो। यही सोचो अगर पाँच हज़ार लोग देखते तो हम लोग को और कितना उत्साह था कि और कितना बेहतर तरीके से आपको और कितने कंटेंट आपको दे पाते और कितना व्यवस्थित कर पाते। ये सब आपका काम है, हमारा काम नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि हम लोग कोई कोच ऑफलाइन कोचिंग इंस्टीट्यूट वाले नहीं हैं, हम लोग आपको सिलेक्शन के लिए काम कर रहे हैं। तो आपका फर्ज है कि आप अपना कोचिंग इंस्टीट्यूट मानिए, अपना C G P S C hand written notes मान के चलिएगा, और इसको जितना अगर आप प्रचार करेंगे, जितना ज़्यादा लोगों को इस प्लेटफॉर्म से जोड़ेंगे, उतना ही बेनिफिट आपको होने वाला है। ठीक है जी, चलेगा आगे देखते हैं। तो समुद्रगुप्त ने अब देखिएगा, ये भी बौद्ध भिक्षु को संरक्षण देना चाह देता था। ठीक है, तो इसने एक बौद्ध भिक्षु, क्या नाम याद रखिएगा, वसुबंधु, नाम पूछता है कई बार कि समुद्रगुप्त ने कोई किस बौद्ध भिक्षु को अपने राज्य में संरक्षण दिया था, तो ये एकदम आप लोग दिमाग में आ, स्टोर कर लीजिएगा। उस बौद्ध भिक्षु का नाम क्या था, वसुबंधु, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है जी, समुद्रगुप्त ने प्रसिद्ध बौद्ध भिक्षु वसुबंधु को संरक्षण प्रदान किया था। उनके सिक्कों पर उसे बीड़ा बजाते हुए दिखाया गया। किसकी बात करें, वसुबंधु की। तो उनके सिक्कों पे भी देखिएगा उसको बीड़ा बजाते हुए चित्रित किया गया था तथा कविराज की उपाधि प्रदान की थी। इसको याद रखिएगा, बौद्ध भिक्षु वसुबंधु के बारे में दिया है, वो उसको संरक्षण दिया था, अपने राज्य में रखा था और इतना वैल्यू दिया था उसको कि अपने सिक्कों पे उसको बीड़ा बजाते हुए दिखाया गया था, कविराज की उपाधि भी उसको दे दिया गया था। ठीक है, तो बौद्ध भिक्षु से संबंधित थे समुद्रगुप्त, याद रखिएगा। आगे देखते हैं, श्रीलंका के शासक मेघवर्मन ने समुद्रगुप्त से गया बिहार में एक बौद्ध मंदिर बनवाने की अनुमति मांगी थी। तो ये पूछता है किस शासक ने आ, किस शासक ने समुद्रगुप्त से गया या बिहार में एक बौद्ध मंदिर बनवाने की अनुमति मांगी, तो श्रीलंका के शासक थे मेघवर्मन, नाम भी याद रखना है आपको, ठीक है, मेघवर्मन, ठीक है, मेघवर्मन, ठीक है जी। और श्रीलंका के थे मेघवर्मन थे, कहाँ बनवाने के लिए परमिशन मांगे थे, गया बिहार में एक बौद्ध मंदिर बनवाने की अनुमति मांगे था। देगा ही देगा क्योंकि खुद संरक्षण कर रहा है, वसुमित्र को रखा है, बौद्ध बौद्ध को इतना वैल्यू दे रहा है तो ये तो देगा ही, मंदिर बना लीजिए करके, ठीक है। तो बौद्ध मंदिर बनवाने की अनुमति मांगे थे। अब देखते हैं, देखिएगा हम लोग इसको पढ़े समुद्रगुप्त बारे में कि बहुत ज़्यादा विजिट किया था, बहुत सारे राज्यों को जीता था, तो कहाँ कहाँ जीता था भैया ये तो पता होना चाहिए, ठीक है, किन किन राजाओं को जीता था। तो सबसे पहले राजा याद है कि अच्युत, अच्युत राजा नाम थे, ये नाम है उनका राजा का, ये उनका सेठ है। अहिछत बरेली का शासक था अच्युत, इसको जीते थे। किस किस पर विजय प्राप्त किए थे तो पूछ सकता है समुद्रगुप्त ने निम्न राजाओं पर विजय प्राप्त किया। तो पहले हैं अच्युत, ये अहिछत बरेली का शासक था। दूसरा है नागसेन, ये पद्मावती का नागवंशी शासक था, नागसेन पद्मावती का नागवंशी शासक था, नागसेन उसको हराया था।
गणपति नाग को हराया था, ये विदिशा का शासक था। अगला है कोट कुलज, ये कान्यकुब्ज कन्नौज का शासक था। तो ये चार राजाओं का नाम तो आपको बहुत अच्छे से याद होने चाहिए जिन पर इसने समुद्रगुप्त ने विजय प्राप्त किया था। अच्युत, नागसेन, गणपति नाग, कोटकुलज। तो ये चार राजाओं का नाम आपके दिमाग में स्टोर कर लीजिएगा। कहाँ कहाँ है ये भी आपको याद रखना चाहिए। अच्युत कहाँ है? छत्र बरेली के शासक थे। नागसेन पद्मावती का नागवंशी शासक था। गणपति नाग ये विदिशा का शासक था। कोटकुलज ये कान्यकुब्ज कन्नौज का शासक था। ठीक है जी, चलेगा आगे बढ़ रहे हैं, लगातार हम लोग क्लास कर रहे हैं। सारे फैक्ट को मैं कवर कराने की कोशिश कर रहा हूँ। बस आपसे रिक्वेस्ट है, आप लोग नोट्स बना के तैयारी कर लीजिएगा ताकि टेस्ट में फिर देखिएगा सौ परसेंट, नब्बे परसेंट, अस्सी परसेंट से कोई नहीं रोक पाएगा आपको। इस टॉपिक की गारंटी मैं लेता हूँ। समुद्रगुप्त ने विभिन्न शासकों को अधीन करने के लिए एक अलग अलग नीति अपनाई। आपको पता है कि बहुत सारी नीति अपनाई थी समुद्रगुप्त ने। युद्ध अधीन स्वीकार करना या क्षमा याचना करना, ठीक है, जो हमारे यहाँ के महेंद्र थे, व्याघराज के राजा, उन्होंने क्षमा याचना कर ली थी। और जो युद्ध को स्वीकार कर लेता था, ये युद्ध अधीन स्वीकार करते उससे युद्ध करके जीतते थे। जो क्षमा याचना मान लेते थे उसको क्षमा कर देते थे और राज्य पर अपना अधिकार कर लेते थे। ऐसे प्रकार के बहुत सारे इन्होंने अलग अलग कुनीतियाँ, नीतियाँ, अच्छी नीतियाँ, जो भी बोलो, अपने साम्राज्य को बढ़ाने के लिए जो भी किया जाता है वो सब अच्छा होता है उसके लिए, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं क्या क्या विजय अभियान किया, कहाँ कहाँ। तो सबसे पहले आपको पता है कि दक्षिणापथ हम लोग भी आते हैं, ठीक है, छत्तीसगढ़ दक्षिण पथ का ही हिस्सा था, ठीक है, जिसमें उल्लेख हुआ है छत्तीसगढ़ का। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं भैया दक्षिणापथ में विजय अभियान जो चलाया था उसके लिए क्या क्या नियम कानून अपनाए थे, क्या क्या नीति अपनाई थी, इससे क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है, चलेगा। तो याद रखिएगा समुद्रगुप्त ने दक्षिण पथ अभियान जो चलाया था उसके बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं। तो देखिए हेडिंग डाल लीजिएगा, ऐसी हेडिंग बनाइएगा, बहुत शानदार नोट्स मैं आप लोग के लिए कलेक्शन करके लाया हूँ। मैं ये नहीं बोलता कि ये सब चीज़ मैंने ही बनाया है, लेकिन मैं इतनी ज़्यादा जगहों से कलेक्शन किया हूँ, इतना संकलन किया हूँ कि आपको भटकना ना पड़े। इतना बेस्ट नोट्स हमारे प्रैक्टिस सेट के ही नोट्स है, और इसको जानबूझ कर हम लोग पीडीएफ नहीं डालना, क्योंकि पीडीएफ डालूंगा तो आप लोग का नुकसान हो जाएगा भैया। आपको सिलेक्शन चाहिए कि पीडीएफ चाहिए? अगर सिलेक्शन चाहिए तो चुपचाप बोल रहा हूँ, नोट्स बना लीजिएगा क्लास देख के, ठीक है। और क्लास को शेयर जरूर कीजिए ताकि अगला क्लास आ पाए, ठीक है। समुद्रगुप्त ने दक्षिणी राज्यों को अधीन करने के लिए तीन नीतियाँ अपनाई। तो दक्षिण विजय अभियान पे जब निकला था तीन नीतियाँ ये अपनाया था, तीनों नीतियाँ आपको अच्छे से याद रखना चाहिए। पहला आत्मनिवेदन, ठीक है, जो खुद से अगर राजा के समक्ष प्रस्तुत हो जाता है कि ठीक है मैं आपके अधीन हूँ, ना मेरे राज्य पे आक्रमण कीजिए, ना मेरे रानियों पे आक्रमण कीजिए, ना मेरे प्रजा पे आक्रमण कीजिए। तो पहला था आत्मनिवेदन, इस नीति से सम्राट के समक्ष प्रस्तुत होना, वो प्रस्तुत हो जाते थे, जानते सुनते थे समुद्रगुप्त आ रहे इधर से गुजरेगा, नहीं भैया हम लोग चलते हैं, पहले उनसे बोले थे नहीं हम आपके संरक्षण में हैं, आप हम पे आक्रमण वो मत कीजिएगा। तो पहला आत्मनिवेदन। दूसरा कन्योपार्जन, अपनी कन्याओं का विवाह गुप्त राजकुमारों के साथ कर दीजिए बोलता था वो, ठीक है, तो भी मैं आपको कुछ नहीं करूँगा बोलता था, आपका साम्राज्य अब हमारे में मिल जाएगा बोलता था। तो अपनी कन्याओं का विवाह गुप्त राजकुमारों से करवाने के साथ का आग्रह करता था। तीसरा गरुण गरुत्मंतक, देख लीजिएगा उच्चारण इसको, गरुत्मंतक। ये तीन नीति आपको याद रखना चाहिए। गरुत्मंतक क्या है? अपना शासन करने के लिए आदेश प्राप्त करना। सीधा ये आदेश देता था कि तुम अपना शासन आप करिए, ठीक है, भले आप हमारे अंदर रहेंगे। इसको और क्लियर कर लीजिएगा। बस आपको ये नाम आपको याद रखना है, तीनों नीतियों का आत्मनिवेदन, कन्योपायन और गरुत्मंदक, ये तीन नीति आपको अच्छे से याद होना चाहिए। समुद्रगुप्त ने इन तीन ही नीतियों के आधार पर पूरा दक्षिण अभियान चलाया था, ठीक है। आत्मनिवेदन, कन्योपायन और गरुत्मंतक, ठीक है, मन, मंदक, ठीक है, गरुत्मंदक, उच्चारण देख लीजिएगा उसका, ठीक है। चलेगा, अब आगे देखेंगे ये कौन-कौन राज्य को जब दक्षिण अभियान पे निकल गए, अब कौन-कौन राज्य के कौन-कौन शासकों को ये हराया था, ये अपने अंदर लाया था, उन्हें माफ़ कर दिया था, किसको युद्ध का सामना करना पड़ा था, ठीक है। तो पहले राजा और राज्य का नाम याद कर लेते हैं हम लोग, ठीक है जी। तो चलिएगा, अब याद रखेंगे कौन-कौन से राज्य के कौन-कौन से राजा थे जो इनसे प्रभावित हुए थे। सबसे पहले कोसल के, हमारे छत्तीसगढ़ में आता है ना कोसल, छत्तीसगढ़ के अंतर्गत दक्षिण कोसल आता था, कोसल उत्तर प्रदेश के अंतर्गत आता था, ठीक है। तो कोसल के अंतर्गत ही राजा थे महेंद्र, ठीक है, ये राज्य याद रखिएगा, कोसल, महेंद्र। महाकांतार ये थे व्याघराज, ठीक है, महाकांतार इसके अंतर्गत छत्तीसगढ़ भी आता था, कोसल उत्तर प्रदेश वाला हिस्सा हो गया, ठीक है। दक्षिण कोसल के अंतर्गत हमारा आता था, उसी कोसल का ही हिस्सा था दक्षिण कोसल जिसमें छत्तीसगढ़ आता था। महाकांतार बस्तर वाला हिस्सा जो थे व्याघ्र राज। कोसल के एक और राजा थे मंटराज, पिष्टपुर के ये महेंद्रगिरी और कोट्टूर के स्वामी दत्त। ये पांच तो पहले आप याद कर लीजिए, कोसल के महेंद्र, महाकांतर के व्याघराज, कोसल के मंटराज और पिष्टपुर के महेंद्रगिरी, कोट्टूर के स्वामी दत्त, ये दो मेन हैं आपको, कोसल के महेंद्र और महाकांतार के व्याघराज, ठीक है। आगे देखते हैं और नाम है, और नाम एक बार सुन लीजिएगा, बस इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन आपको एक बार सुने रहेंगे तो अगर आपके ऑप्शन में दिखेंगे तो आपको दिमाग क्लिक करेगा। अगला राज्य था एंडरपल्ल, अभी पता ही नहीं ना कहाँ पे है, कोई इसका वो नहीं है कि दिशा नहीं है कहाँ पे किस राज्य था। एंडरपल्ल बस राज्य का नाम है। दमन वहाँ शासक थे। कांची, कांची ये विष्णुगुप्त थे। अवमुक्त यहाँ नीलराज थे। वेंगी, वेंगी इंपॉर्टेंट है, वेंगी के राजा थे हस्ती वर्मन, ठीक है। पालक ये उग्रसेन थे। देवराष्ट्र ये कुबेर थे। कुश स्थलपुर ये धनंजय थे, ठीक है। तो दो चार इंपॉर्टेंट है, बाकी आप लोग एक बार इसको नोट्स बनाकर लिख के रख लीजिएगा ताकि आपको जैसे क्वेश्चन में दिखे आपको क्लिक करे, अगर बनेगा तो यहाँ से क्वेश्चन अगर बनना रहेगा तो, बाकी इंपॉर्टेंट नहीं उतना, दो तीन आपको याद रखना था। ऊपर वाला जो आपको बता दिया कि आपका कोसल महेंद्र और व्याघराज आपका, ठीक है, ये दोनों राजाओं का नाम आपको याद रखना था। चलेगा, आप देखते हैं अब द्वितीय विजय अभियान, एक तो देख लिया दक्षिण विजय अभियान के बारे में पूरा देख लिया, अब द्वितीय विजय अभियान ये कहाँ कहाँ के राजाओं को जीता था, ठीक है। तो द्वितीय जब ये दूसरे बार जब निकला था समुद्रगुप्त, तो कहाँ का, बस एक बार सुनते जाइएगा, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन एक बार आपको पढ़ना है क्योंकि हम लोग सब चीज़ को कवर करने की कोशिश करें ताकि कुछ ना छूटे। तो याद रखिएगा रुद्रदेव, रुद्रदेव आपका कौशाम्बी शासक थे, ठीक है। दूसरा है मटिल, मटिल ये आपको इंद्रपुर बुंदल शहर के समीप है, का नागवंशी शासक था मटिल। बस ये राज्य और शासक का नाम याद रखिएगा।
ठीक है, कहाँ के शासक थे? रुद्रदेव कहाँ के थे? कौशाम्बी के शासक थे। मटिल क्या थे? इंद्रपुर, ये सबको जीता है ना, ये संघर्ष चला इससे समुद्रगुप्त से। नागदत्त, इनके बारे में निश्चित रूप से ज्ञात नहीं है, लेकिन मथुरा के समीप इस शासक की अनेक मुद्राएं मिली हुई है, प्राप्त हुई है नागदत्त। फिर है चंद्रवर्मा, ये पूर्वी बंगाल के पोखरण का शासक था। तो चंद्रवर्मा याद रखिएगा, पूर्वी बंगाल के पोखरण का शासक था। अगला है गणपति नाग, ये हम लोग देखे थे कि इनसे जीता था करके। विदिशा पद्मावती का शासक था गणपति नाग। नागसेन ये मथुरा का शासक था। अच्युत ये अहिछत्र बरेली का शासक था। नंदी ये संभवतः विदिशा का शासक था। और बलवर्मा ये मत कामरूप का शासक था। बस एक बार आप लोग देख लीजिएगा, इसको एक बार लिख के रख लीजिएगा, ताकि आपका अगर क्वेश्चन इससे बन जाता है गलती से तो आपका वहाँ पे कवर हो जाएगा, ऑप्शन आपका क्लिक कर लेगा। ठीक है, तो ये हम लोग ने पूरा पढ़ लिया चंद्रगुप्त प्रथम के बारे में, जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट है चंद्रगुप्त प्रथम। ठीक है, सबसे अच्छे से कीजिएगा चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त के बारे में। ठीक है, दो राजाओं के बारे में अभी हम लोग ने पढ़ लिया, चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त। ठीक है, अब हम लोग समुद्रगुप्त के बाद तीसरा राजा आएगा हमारा चंद्रगुप्त द्वितीय। ठीक है, इसको और क्लियर कर लेते हैं, चंद्रगुप्त द्वितीय चलेगा, देखेंगे इसको भी कर लेते हैं, थोड़ा टाइम है अभी। तो चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में याद रखिएगा, तीसरे शासक है ना हम लोग का। सबसे पहले चंद्रगुप्त प्रथम पढ़े, फिर समुद्रगुप्त पढ़े, फिर चंद्रगुप्त द्वितीय आया। चंद्रगुप्त के समय गुप्त साम्राज्य अपने उत्कर्ष की चोटियों पर पहुंच गया। तो उत्कर्ष मतलब एकदम उसका साम्राज्य विस्तार इतना ज़्यादा होगा तो उसकी प्रसिद्धि आसपास के क्षेत्रों में इतने ज़्यादा बढ़ गई थी कि सभी गुप्त साम्राज्य के अंतर्गत आ गए थे। ठीक है, तो गुप्त साम्राज्य के अंतर्गत चंद्रगुप्त द्वितीय के समय की बात करें ना, चंद्रगुप्त के समय गुप्त साम्राज्य अपने उत्कर्ष की चोटियों पर पहुंच गया था, इसको याद रखिएगा। आगे देखते हैं, चंद्रगुप्त द्वितीय ने शक मुद्राओं पर का अनुकरण कर चांदी के सिक्के जारी किए थे। हम लोग ये तो पढ़े कि चांदी के सिक्के सर्वप्रथम चंद्रगुप्त प्रथम ने जारी किया था। ठीक है, तो चांदी के सिक्के सर्वप्रथम किसने चलाया था? चंद्रगुप्त प्रथम आएगा ना। लेकिन द्वितीय ने क्या किया, ये शक मुद्राएं, जो शक जो शक साम्राज्य था वहाँ जो चांदी के सिक्के चलता था उसी का अनुकरण करके उसी अनुसार अपना चांदी का सिक्का बनाने लगा। तो शक मुद्राओं के अनुसार अनुकरण करके चांदी के सिक्के कौन चलाया था? चंद्रगुप्त द्वितीय ने चलाया था। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। चंद्रगुप्त की विजय और उपलब्धियों की जानकारी उदयगिरी के गुहा अभिलेख से मिलती है। अब चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में पढ़ रहे हैं तो कहीं ना कहीं से तो इसकी जानकारी मिली होगी। तो चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में कहाँ जानकारी मिला है तो अच्छे से दिमाग में बैठा लीजिएगा, उदयगिरी का गुहा अभिलेख। ठीक है, और भारतीय जनश्रुति में चंद्रगुप्त का नाम सकारी मिलता है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपके क्वेश्चन बनते हैं। मैं वो हर पॉइंट को आपको कवर कराता हूँ जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। मैं बोल दिया मतलब जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं उसको अलग से आप लोग रेड पेन में या अलग से स्टार लगा के या हाईलाइट मार के नोट्स में लिखिएगा। ठीक है, तो चंद्रगुप्त का जो विजय उपलब्धियों की जानकारी उदयगिरी के गुहा अभिलेख से मिलती है, पहला इंपॉर्टेंट। दूसरा, भारतीय अनुश्रु अनुश्रुतियाँ जो प्रचलित है, जैसे कहानी वहानी चलता है ना कि उसी प्रकार उसी को बोलते हैं अनुश्रुतियाँ, जो लोगों में प्रचलित होता है।
ठीक है, तो उसमें क्या प्रचलित था? चंद्रगुप्त का नाम सकारी के रूप में प्रचलित था। ठीक है, ये पूछता है सकारी नाम किस गुप्तवंशी शासक का है, तो चंद्रगुप्त द्वितीय का है। ठीक है जी, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में कला, संस्कृति, साहित्य के क्षेत्र में नई ऊंचाइयां प्राप्त की थी। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में कला, संस्कृति, साहित्य ये तीनों चीज़ें एक अलग ऊंचाई पे पहुंच गया था। इसी कारण इसके शासनकाल को भारत का स्वर्ण युग कहा जाता है। अब देखिएगा, काल की बात करेगा कि वो भारत का गोल्डन एज किसको बोलते हैं, ठीक है, या स्वर्ण युग किसको बोलते हैं, ठीक है, क्लासिकल युग किसको बोलते हैं, तीनों चारों नाम से पूछ देते हैं। तो गुप्त काल बोल के हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है, लेकिन गुप्त काल में किस राजा के काल को बोलेगा, तो चंद्रगुप्त द्वितीय के काल को याद रखिएगा। ठीक है, क्लासिकल एज भी बोलते हैं कि कला, संस्कृति, साहित्य के क्षेत्र में ये उपलब्धि मिला था। ठीक है, तो स्वर्ण युग भी बोला जाता है या क्लासिकल एज, दोनों शब्द याद रखिएगा आप लोग। ठीक है, चलेगा आगे देखते हैं। प्रसिद्ध खगोल शास्त्री और गणितज्ञ चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में निवास करते थे। बहुत सारे खगोल शास्त्री थे, गणितज्ञ थे, ये सबको भी संरक्षण मिला था चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में। चंद्रगुप्त द्वितीय का शासनकाल ब्राह्मण धर्म का चरमोत्कर्ष का काल कहा जाता है। ब्राह्मण धर्म का चरमोत्काल, ब्राह्मण धर्म एकदम चरमोत्काल पे था, मतलब हिंदू धर्म की ज़्यादा प्राथमिकता था। ब्राह्मणों के जो रीतियाँ हैं वो सब एकदम प्रचलित थे, इसी के अनुसार चलता था पूरा साम्राज्य। ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य के नाम से भी प्रसिद्ध था। तो दो एक और देखे सकारी, दूसरा हम लोग दिख रहे हैं विक्रमादित्य। तो नाम को अलग से आप लोग ऐसे शॉर्ट नोट्स करके अलग से लिख लिया करें लास्ट में। सकारी हो गया, विक्रमादित्य हो गया, दो नाम पढ़ लिए। और क्या क्या नाम है, देवगुप्त, देवराज, देवश्री। तो पांच नाम आपको याद रखना है चंद्रगुप्त द्वितीय के। क्या क्या नाम याद रखना है, सकारी पढ़े, विक्रमादित्य पढ़े, देवगुप्त पढ़े, देवराज पढ़े, देवश्री पढ़े। ठीक है, ठीक। अब लास्ट एक चीज़ और फैक्ट देख लीजिएगा, चीनी यात्री फाह्यान इसके शासनकाल में भारत आया था। तो फाह्यान जो आया था चीनी यात्री, किसके शासनकाल में आया था, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में। चंद्रगुप्त द्वितीय ने विक्रमांक, विक्रमादित्य, परम भागवत आदि की उपलब्धि धारण की थी। तो ये उपाधियां हैं, क्या क्या उपाधि, विक्रमांक, विक्रमादित्य, परम भागवत, तीनों उपाधि आपको याद रखना है। ठीक है, तो आज की क्लास में बस यही करेंगे, ज़्यादा हो जाएगा थोड़ा सा फैक्ट, फिर आप लोग नोट्स नहीं बना पाएंगे, बोलोगे फिर ज़्यादा हो रहा है, नोट्स नहीं बन पा रहा है, पीडीएफ दे दीजिए, ये दे दीजिए, वो दे दीजिए, फिर आपका नुकसान हो जाएगा। तो बस इतना ही आज कर लीजिए, नेक्स्ट क्लास में आगे करेंगे। और नेक्स्ट क्लास तभी आएगा जब आप लोग सभी लोग के स्टेटस में ये दिखेगा मेरे को। आप लोग भी सहयोग कीजिए, तभी मैं भी अपना हंड्रेड परसेंट दे पाऊँगा, क्योंकि आपको पता है बैच केवल आपकी टॉपिक वाइज टारगेट टेस्ट के माध्यम से कंप्लीट करा रही है। ये हम लोग आपका एक्स्ट्रा एफर्ट देना है आप लोग के लिए, आप लोग जो बोल रहे हो उसके लिए। ठीक है, तो आप लोग आज सभी के स्टेटस में ईमानदारी से ये क्लास शेयर कर दीजिएगा, नीचे लिख दीजिएगा, जिनको भी शिक्षक भर्ती की तैयारी करना होगा सबसे बेस्ट रणनीति के साथ ज्वाइन कीजिए करके इतना लिख दीजिएगा, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का जोड़ने की कोशिश कीजिए, ताकि हमारी टीम और उत्साह के साथ और जोश के साथ और बेहतर कंटेंट के साथ आप लोग के सामने उपलब्ध हो पाए। ठीक है, और जिन लोग भी ज्वाइन नहीं किए, मैं आज बोल रहा हूँ, आज आप लोग अंतिम बार वो रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, ज्वाइन कर लीजिएगा, नहीं तो लास्ट में आपको दिक्कत होगा, फिर हमको मत बोलिएगा, क्योंकि आप आएंगे इतना हमको पता है। आज नहीं आएंगे, विज्ञापन जब जारी होगा एक महीने बचेगा तो आएंगे, फिर आप अब उस समय बोलते सर हमको पहले नहीं पता चला, हमारे पास समय नहीं है, तो आपकी नुक्स गलती है। अभी आपको समय, अभी प्रॉपर समय, एक भी चीज़ नहीं छूटेगा आपका, जो हो चुका वो सब फिर कवर हो जाएगा, हर चीज़ हम आपको कवर करा देंगे। तो देख लीजिएगा, सहायक शिक्षक सिक्स नाइन्टी नाइन, शिक्षक सेवन नाइन्टी नाइन, सहायक शिक्षक बारह नाइन्टी नाइन, ठीक है। और 2023 में बहुत अपार सफलता मिली, 200 प्लस चयन हुआ इसी रणनीति पे, ठीक है। और उसी को अपग्रेड करके उससे 80% और सुविधाओं के साथ ये इस बार बैच चला रहे हैं। तो देख लीजिए, हमारा नंबर है पचहत्तर तिरासी छियासी चौवालीस इकसठ। व्हाट्सअप में मैसेज कीजिएगा, कॉल ज़्यादा मत कीजिएगा, कॉल नहीं उठा पाते। व्हाट्सअप में मैसेज कर लीजिए, डेमो ले लीजिए, टेस्ट दिला लीजिए और समझ लीजिए रणनीति को, और तत्काल रजिस्ट्रेशन का अपना नाम, नंबर, ईमेल आईडी भेज दीजिए पेमेंट करके, और आपको बैच में ऐड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो आज की क्लास यहीं करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, आगे अपडेट इसको करेंगे और नोट्स बना लीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। और अपने आसपास जिन लोग भी होंगे उनका ज़्यादा से ज़्यादा बैच से जोड़िए, ताकि एक बेहतर प्लेटफॉर्म आप लोग को मिल पाए। छत्तीसगढ़ में सबसे बेहतर प्लेटफॉर्म इसको बनाना है, ठीक है। चलिए शेयर कर दीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।